ED की कार्रवाई क्या चल रही है पूरे देश में और ख़ासकर झारखंड में, इनसे आप सभी वाकिफ होंगे। लेकिन एक मसला समझिए, ED अगर किसी के घर छापेमारी करने गई और मान लीजिए कि इलीगल इनकम हुआ तो उनसे वो अपना देख लेते हैं, लेकिन उसके अलावा भी अगर कुछ वहाँ बरामद हुए जिस पर दूसरे विभाग को मामला दर्ज करना चाहिए तो वो संबंधित विभाग या सरकार के पास एक तरीके से यूँ कहें कि इंफॉर्मेशन चला जाता है ED की ओर से। अब क्या सरकार का दायित्व है कि उस पर केस करे, या सरकार ED की कार्रवाई को राजनीति से प्रेरित बताकर उसे रोक भी सकती है? इसी मामले को लेकर अरुण ओरांव जो पूर्व आईपीएस हैं, उन्होंने हाईकोर्ट में एक पीआईएल दर्ज किया था और आज उसकी सुनवाई भी हुई। उस पीआईएल पर क्या कुछ हुआ बताने के लिए हमारे साथ abhay mishra जी हैं, हाईकोर्ट के अधिवक्ता हैं। अभय जी, ये जो इन्फॉर्मेशन जो ED की फाइंडिंग्स पे क्या आप लोग कोर्ट को कहना चाहते हैं? क्योंकि सब कोई तो समझ रहा है कि ED ने कार्रवाई किया, इतने लोगों को जेल भेजा, इतने का बेल हुआ, ये कौन सा फाइंडिंग की बात आप लोग कर रहे हैं?
जी देखिए, ऐसा है कि ये जो धन शोधन का जो कानून है, धन शोधन का कानून सिर्फ धन शोधन का ही जांच करता है, वो अन्य विषयों पर वो जांच के लिए वो उनका शेड्यूल उनके पास है नहीं। अब धन शोधन का मान लीजिए किसी ने अगर चार करोड़ रुपए कमा लिए, चार सौ करोड़ रुपए कमा लिए, उसकी जांच और उस पर जो कार्रवाई है न्यायालय में जो उनको चार्जशीट देना है वो तो दे सकती है, मगर अन्य जैसे मान लेते हैं कि यहाँ जो मामला है ये आप बहुत सारे जब ये छापे हुए थे और बहुत सारी जांच हुई थी और उस सारे बहुत सारे जांचों में बहुत सारे चीज़ें प्राप्त हुई थी जो कि एक आपराधिक कृत्य है और कोई भी कॉग्निजेबल ऑफेंस की सूचना वो धारा छियासठ दो में और धारा छियासठ ए में वो अन्य अधिकारियों को दे सकती है और उससे निवेदन करती है कि ये सूचना हमें ये छापामारी के दौरान प्राप्त हुई है और ये कॉग्निजेबल ऑफेंस है, इस पर आप इस पर सुयोग्य धारा में प्राथमिकी दर्ज कर आगे की कार्रवाई करें। तो करीब बारह या पंद्रह पदाधिकारियों के के लिए साक्ष्य सहित किसी के पास कुछ गन मिले थे, कुछ गोलियां मिली थी, किसी के पास कुछ जाली जो है वो मिला था, रजिस्टर्ड डीड, किसी के पास सरकारी मोहर मिले थे जाली। तो ये आपराधिक कृत्य है और आज के दिन में किसी भी तरह के आपराधिक कृत्य के लिए प्राथमिकी दर्ज करना धन शोधन कानून के अंतर्गत संभव नहीं है। वो सिर्फ ऑफेंस जो उनके शेड्यूल में है वो उनका ऑफेंस का वो जांच कर सकता है। दैट इज़ धन शोधन मीन्स उनका जो शेड्यूल है predicament offence earning from the illegal means वो जांच कर सकता है। अब इस प्रकार की जाली का कागज है या जो भी इस प्रकार की वस्तुएं हैं, तो ED ने 2023 में पूरे साक्ष्य के साथ झारखंड सरकार को ये दिया था और उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो हमारे जो मुवक्किल हैं पूर्व आईपीएस पदाधिकारी, उन्होंने दो बार चार बार पत्र लिखा था, सूचना अधिकार के तहत भी मांगा था कि ठीक है ED तो जांच जो धन शोधन कानून के अंतर्गत कर रही है वो सही है, वो दांत होता रहेगा, मगर इन पर जिस पर आपराधिक कृत्य हुआ था कॉग्निजेबल ऑफेंस अंडर आईपीसी और जो सुयोग्य धाराओं में, उस पर झारखंड सरकार ने किसी प्रकार का निर्णय नहीं लिया है।
इसमें तो उस दौरान कई आईएएस अधिकारी, कई बिजनेसमैन सबके घर छापा हुआ था, तो क्या सभी के घर कुछ कुछ ऐसा मिला है जिसमें दूसरी धाराओं में भी उनमें केस होना चाहिए?
जी बिल्कुल, जिनके पास भी प्राप्त है उसकी सूचना ED ने दे दी है। कई वरीय पदाधिकारी भी हैं, किसी के पास बहुत सारे जाली कागजात प्राप्त हुए हैं, सारों सारी की सूचना उन्होंने सरकार को दी है। सरकार को नियम संगत इस पर प्राथमिकी दर्ज कर लेनी चाहिए थी। जैसे ED छियासठ एक में जैसे ही सूचना देता है नारकोटिक विभाग को, केंद्र सरकार का विभाग है, तुरंत प्राथमिकी दर्ज कर गिरफ्तारी हो जाती है। उसी प्रकार से इनकम टैक्स को भी देता है। तो जैसे ED इस प्रकार की धारा छियासठ की सूचना केंद्र सरकार के अधिकारियों को और विभाग को मिलता है, वो प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई शुरू हो जाती है। मगर ये राज्य सरकार में जैसे ही होता है तो इस पर कोई कार्रवाई नहीं होती है।
तो आप लोग चाह रहे हैं कि कार्रवाई करने का आदेश कोर्ट दे, मतलब उन सब पे भी एफ
जी, हमलामा हमारा जो जनहित याचिका में प्रार्थना ही यही है कि ED ने जो सूचनाएं सरकार को दी है उन सूचनाओं पर त्वरित कार्रवाई कर प्राथमिकी दर्ज करते हुए ED ने भी प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई का ही निवेदन किया है। हम लोगों ने भी वैधानिक तरीके से यही मांग की है जनहित याचिका में कि ये बहुत अजीब बात है, करोड़ों करोड़ का घोटाले की बात है, बहुत सारे इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल्स रिकवर हुए हैं जिसका साक्ष्य भी उन्होंने दे दिया है सरकार को, तो प्राथमिकी दर्ज कर इस पर कार्रवाई हो। आज सुनवाई भी हुई माननीय उच्च न्यायालय में। आज सुनवाई में सरकार की ओर से वरीय अधिवक्ता श्री कपिल सिब्बल सरकार का पक्ष रख रहे थे और सुनवाई होने के बाद उन्होंने स्वयं बोला कि मैं इस मुकदमे पर अपना शपथ पत्र दायर करूंगा, तथा उन्होंने एक मेंटेनेबिलिटी की भी बात उठाई थी कि ये मुकदमा मेंटेनेबल नहीं है। हालांकि उस पर बहुत ये नहीं है, चूँकि ये खुद ही आईपीएस पदाधिकारी हैं, मेंटेनेबिलिटी बहुत लिमिटेड है कि अगर वादी जो पिटिशनर है उसका उसके ऊपर कोई मुकदमे है या किसी किसी पर्सनल उद्देश्य से कर रहा है, तो ऐसा इस सब में है नहीं। इसलिए वो अब दो हफ्ते के बाद सुनवाई होगी और ऐसा लगता है कि इस पर प्राथमिकी होनी चाहिए।
लेकिन hemant soren जो राज्य के मुख्यमंत्री है वो बार बार कई बार इन सभाओं में कह रहे हैं कि ED की कार्रवाई राजनीति से प्रेरित है और उन्होंने अपना जो कोर्ट का आदेश आया उसको भी वो बार बार बता रहे हैं। और जो अरुण उरांव हैं, भले ही पूर्व आईपीएस हो, लेकिन वो भी बीजेपी में ही हैं, बीजेपी के नेता हैं। तो सरकार इसको कैसे माने कि ये मेंटेन, सरकार क्यों ऐसा जांच करवाएगी या एफआईआर दर्ज करने का आदेश देगी?
देखिए, सरकार की बात है, सरकार की को साक्ष्य पर काम होता है, कानून साक्ष्य पर चलता है। कौन किस पार्टी में है और कौन किस पार्टी में नहीं है उससे बात नहीं है। और हम लोग कोई ये नहीं है कि किसी पार्टी से विशेष से कोई मतलब है। हाँ, अपना अपना विचार हो सकता है, राष्ट्रवादी दक्षिणपंथी वो अलग मुद्दा है, मगर ये सिंपल सी बात ये है कि साक्ष्य प्राप्त हुआ है, ED ने साक्ष्य दिया है, उस पर कार्रवाई की बात हो रही है। और जो आप hemant soren जी की बात कर रहे हैं वो दूसरा मुकदमा है, वो इस मुकदमे से नहीं है। ये इस जो मुकदमा
लेकिन मैं वो एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि वो जब अपने ऊपर की कार्रवाई को राजनीति से प्रेरित बता रहे हैं तो बाकी सारी भी कार्रवाइयाँ ED की जोड़ के देखी जा सकती है ना।
नहीं, देखिए, राजनीति से से प्रेरित होने से इतना पैसा रिकवरी होना, और अगर फाइल खोल के मैं बताऊं तो जिस प्रकार के साक्ष्य मिले हैं वो साक्ष्य को आप राजनीति से प्रेरित होकर क्या कोई साक्ष्य उतना ग्रहण करा सकता है या साक्ष्य बना सकता है? ऐसा ऐसा कभी नहीं होता है कि राजनीति से प्रेरित होकर कोई साक्ष्य को बनाया जाए। यहाँ तो साक्ष्य है।
लेकिन अगर आप जिस केस की बात कर रहे हैं उसमें देखें तो अभी तक तो बहुत सारे I P I S जो हैं उन पे कार्रवाई मतलब करनी पड़ेगी सरकार को।
देखिए, सरकार को कार्रवाई करनी है नहीं करनी है वो अलग मुद्दा है। यहाँ साक्ष्य है, साक्ष्य के साथ ED ने धारा छियासठ में उन्होंने छापामारी के दौरान जितने भी साक्ष्य मिले उसको अग्रसारित कर दिया है कि हम धन शोधन के कानून के अतिरिक्त इसका जांच नहीं कर सकते हैं।
ठीक है, आप लोग को क्यों लग रहा है कि सरकार का कार्रवाई नहीं करना चाहती है? कोई तो कारण होगा। आप लोग अगर न्यायालय तक गए हैं कि भाई इतने दिन से कार्रवाई नहीं हो, तो आपका क्या अंदेशा है, क्यों नहीं सरकार कर?
देखिए, हम इस अंदेशा पर नहीं रह सकते हैं या हम इस अंदाज पर मुकदमा नहीं होता है। मुकदमा बिल्कुल परफेक्ट होता है। There is a evidence, there is a evidence collected, the appropriate authority has forwarded that in accordance with the law and the law will prevail. तो आशा, निराशा और इस प्रकार की बातें कानून में नहीं चलती है। कानून में साक्ष्य है, साक्ष्य को दिया जा चुका है। पीएमएलए जो धन शोधन की जांच कर रही थी उस समय साक्ष्य मिला है, वो उस पर मुकदमा चलता है। ये लगता है पर मुकदमा नहीं चलता।
आप कोई आप बता सकते कितनी संख्या अप्रोक्स होगी लोगों की?
देखिए, ये करीब बारह पंद्रह तो वरीय पदाधिकारी हैं सरकार के, और भी लोग हैं उनके साथ जुड़े हुए, जिसके लोगों ने बहुत सारी साक्ष्य है, अगर बोलेंगे तो उस तरह से साक्ष्य को बताना भी अनुचित है, मगर फिर भी बहुत लोग हैं इसमें और उस उन सबों पर प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई होनी चाहिए। अरे जब भाई जब कुछ नहीं है, जैसा कह रहे हैं आपकी कुछ नहीं है, तो फिर क्या है, प्राथमिकी भी दर्ज करने के बाद कुछ नहीं निकलेगा, फिर भय कैसा है?
शुक्रिया। तो दो दर्जन से अधिक लोगों का अगर ऐसा कोर्ट का आदेश आ जाता है तो उनके ऊपर भी जांच फिर से शुरू हो जाएगी, नए नए मामले दर्ज हो जाएंगे अलग अलग विभागों से। और इसी की मांग को लेकर अरुण उरांव न्यायालय का दरवाज़ा खट खटा रहे हैं। हालांकि आज सिब्बल ने कहा कि ये मेंटेनेबल है कि नहीं मामला, वो उस पर भी वो देख रहे हैं। हालांकि शपथ पत्र दायर करना है और ये कह रहे हैं कि मेंटेनेबल तो है क्योंकि एक एजेंसी ने जांच किया है, साक्ष्य है, सबूत है और जिसको पूरे कानून के तहत दूसरे को इन्फॉर्मेशन दिया गया। आगे आगे देखिए दो सप्ताह बाद क्या एफिडेविट सरकार दायर करती है और सरकार की मंशा क्या है इस पर, वो भी सामने आ जाएगा। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.